हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। आपका बहुत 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 स्वागत है हमारे खूबसूरत से YouTube channel Sankalp Bharat JEE में। और आज बच्चों हम लोग करने वाले हैं क्वाड्रेटिक का मस्त सवाल, जो jee advanced 2020 का सवाल है। बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही स्कोरिंग सवाल है, बहुत ही ईजी सवाल है। आपको यकीन नहीं होगा कि इतना ईजी भी jee advanced में पूछा जा सकता है, लेकिन फिर भी मैं आपको चैलेंज करता हूं क्योंकि देखते ही लगता है कि नहीं होगा। तो भाई आप सबको यस करियर की कसम इसे अटेम्प्ट जरूर करें, और अगर अभी अटेम्प्ट कर रहे हैं तो बाबा विद दिल तुरंत कमेंट करें। इसका मतलब मैं समझ जाऊंगा कि मेरे बच्चों ने शुरू में देखते ही भैया सवाल को अटेम्प्ट किया है। तो देखिए भैया सवाल क्या है, सवाल बेटा ये है, जैसे आप देख रहे हो ये सवाल है। तो भैया इस वाले सवाल को जल्दी से भैया आप स्क्रीनशॉट ले लो, ट्राई कर लो, वीडियो पॉज करके ट्राई कर लिया होगा, स्क्रीनशॉट लेके ट्राई कर लिया होगा, और इसको भैया ट्राई करना देखो बेटा बहुत ज्यादा जरूरी है, है सर? यस। चलो भाई मेरे ख्याल से सबने ट्राई कर लिया होगा। अब आती मेरी बारी। तो देखो भैया एक बार में तो देख के लगता है कि भैया ऐसी की तैसी हो गई, बहुत टफ सवाल है, हमसे नहीं होगा। लेकिन देखो भैया बहुत ईजी सवाल है। क्या मैंने कहा सर देखो ए और बी जो है ये डिस्टिंक्ट रियल रूट्स हैं इस वाले क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। ये जो भैया आपको क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन दिख रहा है इसके रूट्स हैं सर ए और बी है सर। हाँ, और साथ में बेटा दूसरी चीज क्या बोली गई है बेटा, ये जो सी और डी है, सी और डी सर किसके डिस्टिंक्ट कॉम्प्लेक्स रूट्स बोले गए हैं। होने दो कॉम्प्लेक्स रूट, परेशान नहीं होना है। कॉम्प्लेक्स क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली रियल भी होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली इमेजिनरी भी होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर इमेजिनरी भी होता है। तो इससे भी आपको गुमराह होने की कोई जरूरत नहीं है। सिंपल बेटा हिंदी में आपको इतना सोचना है कि सर सी डी सर किसके हैं, सर सी डी देखिए इसके रूट्स हैं, है सर ना, सी डी भाई साहब देखो इसके रूट्स हैं। अब देखो भैया क्या करना है, मैंने कहा देखो भैया आपको इसकी सर वैल्यू निकालनी है, ठीक है भाई, इसकी भाई साहब देखो आपको वैल्यू निकालनी है, है सर हाँ, इसकी भाई साहब देखो आपको वैल्यू निकालनी है, है सर हाँ बेटा, होते सर बिल्कुल सही बेटा। अब देखो भैया इसकी वैल्यू देखो निकालोगे कैसे, सबसे पहले लोग घबरा जाते हैं, इतना बड़ा एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, एकदम बिल्कुल मूड खराब हो जाता है इतना भयानक सा एक्सप्रेशन देखने के बाद। लेकिन भैया एक्सप्रेशन देखने के बाद आपको दिमाग नहीं खराब करना है। हाँ आज मैंने टीका के लगाया, आज घर में पूजा थी, ठीक है, इसलिए भैया टीका का लगा हुआ है, तो जय पूजा। <laughs> आइए भैया स्टार्ट करते हैं। अब देखिए सवाल में क्या है भाई, अगर भाई साहब यहाँ पे आप गौर करें कि इस वाले एक्सप्रेशन के सर रूट्स क्या हैं, तो मैंने कहा देखो भैया इस वाले एक्सप्रेशन के जो रूट्स हैं वो रूट्स हैं भाई ए और बी। तो देखो भैया अगर ए प्लस बी मतलब सम ऑफ रूट्स निकालना है, सबको पता है माइनस बी बाई ए से कितना हो जाएगा बेटा माइनस ट्वेंटी। अगर बेटा मैं पूछूं सर ये ए बी क्या है, प्रोडक्ट कितना आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा माइनस दो हजार बीस, है सर हाँ। अब देखिए बेटा इन the same way अगर मैं इस हरे वाले चाचा से बात करूं, ये जो हरे वाले चाचा हैं, अगर मैं इनसे भैया इधर कोने में लाके बात करूं तो ये बोलेंगे सर हमारे रूट सी और डी हैं। तो बताइए बेटा सी प्लस डी कितना हो जाएगा, सर देखिए सी प्लस डी हो जाएगा twenty minus B by A से, और सर ये जो सी डी का सर जो प्रोडक्ट है ये सर हो जाएगा दो हज़ार बीस, है सर हाँ बेटा, ओते सर बिल्कुल सही बेटा, बढ़िया सर, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बेटा, बहुत अच्छे।
अब देखिए भैया जिसकी आपको वैल्यू निकालनी है उन वाले जरा भैया चाचा से हम लोग बात करते हैं, वैल्यू भैया इसकी निकालनी है, ठीक है भाई। अब भैया जो आपको फाइंड करना है उसका एक्सप्रेशन बेटा मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। अब देखो भैया जैसे आप ए सी को ए माइनस सी से मल्टीप्लाई करोगे तो देखो सर ये कितना आ जाएगा, सर ये आ जाएगा ए स्क्वायर सी, बहुत अच्छे, माइनस कितना आ जाएगा ए सी स्क्वायर, बहुत सही, फिर कितना आ जाएगा सर, फिर आ जाएगा ए स्क्वायर डी, बहुत सही, ये आ जाएगा भैया minus of A D square है सर, हाँ। और ये क्या है सर, ये नेक्स्ट वाला जैसे भैया इससे मल्टीप्लाई करोगे बी सी को बी माइनस सी से तो ये आ जाएगा sir B square C minus कितना आ जाएगा सर बी सी स्क्वायर, इससे भैया मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा बी स्क्वायर डी माइनस कितना आ जाएगा सर बी डी स्क्वायर है सर, हाँ बेटा, ओके सर बिल्कुल सही बेटा। अब देखो भैया ये वाला सवाल देखो हम लोग कैसे करने वाले हैं, ध्यान से देखिए। पहले भैया ए स्क्वायर वाले टर्म को बटोर लेते हैं, जहां जहां आपको ए स्क्वायर दिखाई दे रहा है। तो यहां देखो जो ए स्क्वायर बेटा आपको दिखाई दे रहा है, इसको ए स्क्वायर को बेटा बटोरते ही अंदर क्या बचेगा सर, अंदर बचेगा सी प्लस डी है सर, हाँ। इसके बाद में भैया क्या करते हैं, देखो भैया ये बी स्क्वायर वाले को बटोर लेते हैं। सर आप ए स्क्वायर और बी स्क्वायर वाले को क्यों बटोर रहे हो, क्योंकि भैया आपको एक चीज मैं बोलना चाहता हूं, सबसे पहले बेटा मैं फोकस कर रहा हूं प्लस वालों में। तो ए स्क्वायर सी प्लस वाला था, ए स्क्वायर डी के साथ प्लस था, बी स्क्वायर सी के साथ प्लस था और बी स्क्वायर डी के साथ प्लस था। तो इनको भैया मैं एक साथ रख रहा हूं, इनको एक साथ क्यों रख रहा हूं, जिसमें कि सी प्लस डी यहां पे देखो ट्वेंटी वाली चीज बेटा यूज हो पाए है सर, हाँ। अब यहां ध्यान दीजिए, बाद में बेटा जो माइनस वाले बचे उनको मैं एक तरफ लेके आऊंगा। तो भैया जब मैं प्लस वालों को बटोर रहा था तो सबसे पहले मैंने ए स्क्वायर वालों को बेटा एक जगह कर लिया, फिर सर बी स्क्वायर वाले को देखो जैसे बेटा मैं कॉमन करूंगा तो फिर से सर अंदर क्या आ जाएगा, अंदर आ जाएगा बेटा सी प्लस डी है सर, हाँ। अब भैया देखो सी स्क्वायर वाले को बटोरता हूं, तो भैया जैसे मैं सी स्क्वायर वाले को बटोरूंगा तो कॉमन क्या आएगा ऑरेंज वाले से, सर ये आएगा माइनस ऑफ सी स्क्वायर, अंदर क्या बचेगा सर, अंदर बचेगा A plus B, thank you sir. और आखिरी में बेटा जो बचा हुआ है देखो पीला वाला बचा है, क्या बचा है सर, ये डी स्क्वायर वाला टर्म है, तो सर बाहर क्या ले लेते हैं, मैंने कहा सर माइनस डी स्क्वायर ले लेते हैं, और अंदर क्या बचेगा बेटा ए प्लस बी। ओके सर, हाँ बेटा बढ़िया सर, बहुत बढ़िया बेटा। अब देखो भैया आपको सवाल में पता है सर सी प्लस डी की वैल्यू क्या है, सी प्लस डी की वैल्यू क्या है, ए प्लस बी की क्या है और बेटा ए प्लस बी की क्या है, ये भैया सारी की सारी वैल्यूज आपको पता है। तो भैया A plus B minus twenty आप यहाँ पे पुट कर सकते हो, सी प्लस डी को भैया ट्वेंटी यहाँ पे पुट कर सकते हो। समझ रहे हो भाई कहाँ से मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ, देखो भैया यहाँ से वैल्यू पुट करी और भाई यहाँ से वैल्यू पुट करी। अब शायद बच्चों आंसर आता हुआ लोगों को दिख रहा होगा। ये सवाल टफ क्यों लग रहा है, क्योंकि आपकी एक मेंटेलिटी है। अगर आपको पहले टफ लगा होगा तो जानते हो क्यों टफ लगा होगा, क्योंकि बेटा आपकी एक मेंटेलिटी है कि jee advanced में जो भी बेटा सवाल आता है वो वाला सवाल टफ ही आता है। तो आपको लगा होगा अच्छा क्वाड्रेटिक का सवाल है, अच्छा jee advanced का सवाल है, अच्छा है टफ ही होगा, चलो इसे छोड़ देते हैं। और इतना बड़ा एक्सप्रेशन देख के तो भैया किसी का भी करने का ना मूड करे। तो इसलिए बेटा ऐसा हो सकता है कि आप jee advanced में वाला सवाल दो हज़ार बीस वाला सवाल आप ना कर पाए हो जब भी आपने ये पेपर लगाया हो, ठीक है, ऑब्वियसली दो हज़ार बीस का पेपर तो आपने नहीं दिया होगा, मतलब अभी आपने पीवाईक्यू जब लगा रहे हो तब शायद ये सवाल ना हुआ हो, है सर? हाँ, इसलिए देखो मैंने हेडिंग दी है क्वाड्रेटिक का मस्त सवाल, क्योंकि इजी सवाल है, डरने की जरूरत नहीं है। अब देखिए भाई साहब नेक्स्ट स्टेप क्या है भाई साहब, नेक्स्ट स्टेप, हाँ आइए बेटा नेक्स्ट पेज में नेक्स्ट स्टेप करते हैं, है सर? हाँ, अब देखिए भैया नेक्स्ट स्टेप में क्या है, मैंने कहा सर देखिए जैसे हम लोग सारी की सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट करेंगे, c प्लस डी ट्वेंटी, बहुत सही, a plus B minus twenty, तो देखिए आपको कैसे दिखेगा भैया, आर का मतलब रिक्वायर्ड है सर, ये आ जाएगा a square into twenty plus कितना आ जाएगा sir b square into twenty, बहुत सही, ए स्क्वायर इंटू ट्वेंटी, ये आ जाएगा b square into twenty twenty, a plus B minus twenty है, जैसे भैया ए प्लस बी को माइनस ट्वेंटी पुट करोगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो भैया यहाँ पे कितना आ जाएगा भाई, यहाँ पे देखो ट्वेंटी, देखो प्लस में ही आपको दिखाई देगा, क्योंकि प्लस में क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि sir a plus B minus twenty है, तो आप a plus B minus twenty multiply जैसे करोगे तो बाहर भी तो माइनस है, तो ओवरऑल बेटा ये प्लस हो जाएगा, है सर? हाँ, और क्या बचा होगा बेटा, और बचा होगा ट्वेंटी टाइम्स डी स्क्वायर, है सर? हाँ बेटा। अब देखिए भैया पूरे में क्या करना है सर, ट्वेंटी को कॉमन लेना है पहले दो से, तो भैया बचेगा a square plus B square. Sir बाकी दो से सर फिर से देखो ट्वेंटी को हम कॉमन लेंगे तो बचेगा क्या sir, C square plus D square. अब देखिए भैया किसका यूज आने वाला है, A square plus B square का और बेटा C square plus D square का। अब सर ये कैसे निकलेगा, ये तो भैया बचपन से निकालते आ रहे हो सर, कैसे निकलेगा? मैंने कहा सर देखो इस वाले एक्सप्रेशन से अगर मैं A square plus B square की बेटा वैल्यू पूछूं, ये किसके बराबर होगा भाई, ए प्लस बी का whole square minus two A B, है सर? हाँ, अब ये जैसे वैल्यू पुट करोगे ए प्लस बी का स्क्वायर, ए प्लस बी बेटा माइनस ट्वेंटी है, तो ये कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा चार सौ माइनस टू ए बी, भैया ये आ जाएगा फोर जीरो फोर जीरो, सही बात है ना। ए बी भैया कितना है, minus two zero two zero, minus two multiply करो फोर जीरो फोर जीरो। अब ये जैसे इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ जाएगा सर फोर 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 जीरो। ओ ते सर, हाँ बेटा, बढ़िया सर, बहुत बढ़िया बेटा, है सर, हाँ बेटा। <coughs> अब देखो भैया नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप क्या है सर, क्या नेक्स्ट स्टेप है? मैंने कहा सर आइए निकालते हैं value C square plus D square की। क्यों सर निकालना है, क्योंकि देखो यहाँ पे बेटा एक्सप्रेशन बना हुआ है C square plus D square का। अब भाई साहब यहाँ पे और ज्यादा गौर से देखिए सर, ये वैल्यू किसके बराबर होगी सर, सी प्लस डी का whole square minus of two C D है। हाँ, अब देखो भैया सी प्लस डी का होल स्क्वायर कितना आ जाएगा भैया, ये हो जाएगा देखो बेटा चार सौ माइनस टू सी डी कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करो बेटा, ये आ जाएगा माइनस फोर जीरो फोर जीरो है सर। हाँ, अब देख लीजिए भैया इसको जैसे आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो सर ये कितना आ जाएगा, तो भैया आप ये निकाल सकते हो, ये आ जाएगा सर थ्री सिक्स फोर जीरो। क्या मेरी बात क्लियर है? ये आ जाएगा भैया three six four zero, sorry minus of three six four zero. यानी सर क्या हो गया सर, हमें समझ में आ गया कि sir C square plus D square का वैल्यू कितना है सर, माइनस थ्री सिक्स फोर जीरो।
होते सर हाँ बेटा, क्या मेरी बात क्लियर है भाई? क्या मेरी बात क्लियर है? अगर भैया इस टाइम तक चीजें क्लियर है तो जल्दी से बाबा कमेंट कर दो। अच्छा बाबा आप कमेंट कर चुके हो पहले ही, जेबीके विद दिल बेटा कमेंट कर दो, मुझे समझ में आ जाएगा कि यहां तक भैया चीजें क्लियर हैं। हैं सर? हाँ बेटा, होते सर, बिल्कुल सही बेटा। अब सर बताइए अगला स्टेप क्या है? मैंने कहा भाई साहब आइए ये वैल्यूज जो हैं हम लोग भैया पीछे देखो पुट कर देते हैं। हैं सर? हाँ। अब देखिए जैसे भैया पुट करोगे ये आ जाएगा बेटा twenty times. Thank you sir. Sir ये ट्वेंटी टाइम्स बताइए कितना आ जाएगा? मैंने कहा सर ये ट्वेंटी टाइम्स आ जाएगा ट्रिपल फोर जीरो, और सर ये आ जाएगा sir twenty times minus three six four zero, यही था ना? हाँ, माइनस थ्री सिक्स फोर जीरो है सर। हाँ, अब देख लीजिए भाई साहब और सॉल्व करोगे ये आ जाएगा ट्वेंटी, thank you. इनका भैया जैसे आप अब अंदर क्या बचेगा sir triple four zero minus three six four zero, thank you, तो ये आ जाएगा आठ सौ। सब्ट्रैक्ट करोगे तो भैया बीस इंटू आठ सौ कितना आ जाएगा? आप भैया जैसे सॉल्व कर, सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा सिक्सटीन थाउजेंड है सर। हाँ बेटा, होते सर, हाँ बेटा, क्या बात सही है भैया? आंसर कितना आ जाएगा भाई सिक्सटीन थाउजेंड। तो देखो भैया ये जो छोटे छोटे सेशन आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ में मिल रहे हैं, इनका एम क्या है? आपको ये रियलाइज कराना कि jee advanced में हर सवाल टफ नहीं आता। अगर हम ये वीडियो बना दें आके कि हाँ इतना टफ होता है, इतना ईजी होता है, ये होता है, तो भाई साहब इससे आप नहीं सीखोगे। आपको लगेगा अच्छा मास्टर बोल रहा है क्योंकि उसके लिए ईजी होता होगा। तो यार हम ऐसे क्यों लेके आ रहे हैं, हम चीज़ों को ऐसे क्यों लेके आ रहे हैं, हम एक एक सवाल क्यों करा रहे हैं, आपको ये दिखाना चाह रहे हैं। हाँ एक एक सवाल से आप कुछ तो सीख ही रहे हो, हाँ, लेकिन बहुत कुछ नहीं सीख रहे हो। लेकिन एक चीज सीख रहे हो कि हाँ jee advanced की तैयारी में थोड़ा सा एक्सिलरेशन लेके आ जाओ, थोड़ा और मोमेंटम के साथ तैयारी करो, because भैया jee advanced में हर सवाल टफ नहीं होता। हाँ थोड़ा सा लेंदी हो सकता है परंतु ईजी होता है। जैसे एक, एक एग्जाम्पल ये है, तो आपको ये भैया समझ में आ रहा होगा कि आंसर है भैया सिक्सटीन थाउजेंड है सर। हाँ बेटा, होते सर, बिल्कुल सही बेटा। तो भैया इसका मतलब क्या है? Thank you so much, मिलते हैं नए नेक्स्ट टर्न पे एक नए सवाल के लिए, नए सवाल के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय बाबा की।